चैनल को सस्क्राइब करने के लिए देखें यहाँ पर रेड कलर का सस्क्राइब बटन दिया है उसको इस तरह से क्लिक कर दें और देखें बगल में बैल आइकन आगे उसको भी क्लिक कर दें इस तरह से ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच हलो गाइज विल्कम बैक मैं चैनल फ्रिंस आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कीचन के कुछ बेस्ट और बहतरीन और ग्नाइजेशन आइडियाल्स पिछला वीडियो देखकर मेरा इस तरह का ही कुछ लोगों ने मुझे से रिक्वेट्स कीती कि मैं अगए इस तरह का वीडियो अप्लेट करूं तो मैंने कुछ एकक्ट करके कुछ सलेक्टेटिद पीसेज अपलोट किया हैं तो यहां पर देख सकते आपकी इस तरह से आप रैक में प्लेट को ऑर्गनाइज कर सकते हैं और दो शेल्फ में यह है यहां पे दोनो तरह का मैं शोग कर रही हूँ कि पिदाउर प्लेट से कैसा लगेगा और इसकी प्राइज भी मैं हाँ पे शोग कर रही हूँ यहां पर एक ड्रेनर और और और्गनाइजर टू इन वन है जिसमें बरतन दुलने के बाद साइट से पानी निकलने के लिए ड्रेनर बना हुआ है सेवन डबल लाइन में है यह और साइट में इसके देख सकते हैं स्पून होल्डर भी लगा हुआ है अगिन मैंने एक टू रैक का यहां पर बरतन को और्गनाइज करने की ट्रे रखी है जो टू रैक की है और ड्रेनर भी साथ में है इसमें मुल्टिपल कलर आपको मिल जाएंगे और उपर के रैक में कई तरह के बॉक्सस है इसमें कप वगरा को आप अच्छे से रख सकते हैं और फिप्टीन फिप्टी इसकी प्राइज है आप मैंने किया हुआ है यहां पर एक वेजिटेबल और फ्रूट होल्डर है जो कटिंग के बाद आप इसको एजिली रख सकते हैं और इस तरह से इसमें आप अटेच कर सकते हैं अपने सिंक में और डिरेक्ली आप फ्रूट अगेरा कार्ड के इस बॉक्स में रख सकते हैं प्राइज यहां दे रखी है आप देख सकते हैं किस तरह से यह दिखता है और इसके प्राइज क्या है कि अगेन एक वेजिटेबल वाश करने के लिए एक होल्डर है जो सिंक में एड्रेस हो जाएगा और नीचे छोटे छोटे होल है जिससे पानी आपका ड्रेन हो जाएगा यहां पे एक बहुत ही काम की चीज में ने आइड की है जो वेजिटेबल आइंड फ्रूट होल्डर है आइजिली यह सिंक में आप अजेस कर सकते हो इसको और यह स्टीनलेस स्टील का है आप देख सकते हो कितना लंबा चोड़ा है यह और वेजिटेबल फ्रूट के साथ साथ आप इसको किच्छन के बरतन रखने का भी यूज कर सकती है पानी ड्रेन करने के लिए और इसकी प्राइस यहां पर है और लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी थ्री परसेंट के आप पर है 579 का है यह यहां पर अगेन एक और अर्गनाइजर है जिसमें आप बावल बगएरा कप बगएरा सारी किचन की कटलरी बगएर आप और नाइस क अगे पर आपके लिए तो यहां पर मेजर्मेंट भी इसका है कितना लंबा चोड़ा है यह अगेन एक और अगेन एक अर्गनाइजर है और अगर आपका किचन चोटा है तो यह काफी काम का है आपके लिए यूजर देख लें किचन रैक पर यह इजीली स्टैंड कर सकते हैं इसको बहुत सारी चीज़े इसमें अर्जस्ट हो जाएंगे साथ क्लीनिंग के लिए बातरूम में रखने के लिए क्लीनिंग की जितने भी चीज़े होती है उसको भी आप इसमें रख सकते हैं साइड में यहाप एक एक बॉयलर मैंने आइट किया है जो एलेक्ट्रिक है और इसकी सारी डीटेल आपको डिस्क्रिप्शन वाक में मिल ज है इसकी भी टीटील आपको लिंक से आप ले सकते हो प्राइज यहां मेंशन है कि एक नेया बिल्कुल कमाल का एडिया है पानी पूरी होल्डर है यह पानी पूरी अगर खाने के शौकीन है और तो इस तरह के चुट चुट हेल्डर आप रख सकते हैं सिलिकॉन मटेरियल का है यह और टू डबल नाइन की इसकी प्राइज है जो फोर पीस के सेट में आपको मिलेगा मल्टिपल कलर है इसमें यहां पर अगेन एक और नाइजर है जो सेल्फ में आप खोल्ड कर सकते हैं आप अपनी कबड में कपड़े रखने वग अगे लिए भी इसको यूज कर सकत कि आप जाएगा यहां पर इसके प्रैस मैं दिखा दे रहे हों साथ ही दिका दे रही हों किस तरह से दिखता है एल कलने एक किचन में भी इसका मल्टिपल वरक आप में बसंग कर दो दो कर आसकता है आपके इस तरह से और यहां पर मैंने त्री पीस की एक मल्टिपल यूज के लिए एक वास्केट डायट की है जिसका कई काम आप कर सकते हैं काफी अच्छी प्लास्टिक में है और रिव्यू इसकी बहुत अच्छे थे और रेटिंग भी इसकी बहुत अच्छी है इसलिए मैंने इसको एड़ किया है इसमें रहां पर हाइट और इसकी मेजरमेंट आप देख लें अपने इस पेस को देख लें जहां पर आपको रखना है आपको समझ में आ जाएगा अगेन एक औरगनाइजर है जो टू-पीस का सेट है जिसको आप सिंगल पीस में भी यूज कर सकते हैं यह अलग-अलग हो जाएगा बहुत अच्छी प्लास्टिक के साथ यह मल्टिपल वर्क में आपके काम आ सकता है किचन में और बातरूम दोनों में भी इसका यूज किया जा सकता है आई हो आपको वीडियो अच्छी लगी हूँ कुछ भी आपको पसंद आता हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है आप वहां से मगा सकती है बाई बाई